बिहार में विधान परिषद की 24 सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर महागठबंधन में कलह गहराते ही जा रहा है। राजद ने अपने सबसे बड़े सहयोगी दल कांग्रेस के बिना सहमति लिए कई सीटों पर अपने प्रत्याशी तय कर दिए हैं। इधर कांग्रेस ने भी राजद की मंशा पर सवाल खड़े करते हुए कमजोर नहीं समझने की चेतावनी दे डाली है। लेकिन राजद और कांग्रेस नेताओं की माने तो राजद और कांग्रेस गठबंधन में वे मजबूत मजबूती नहीं है। राजद अब गठबंधन के बंधन से अपना पीछा छुड़ाना चाह रही है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी का बयान इसके संकेत है। यह दोनों दलों के बीच चल रहे उठापटक की कहानी को बयां करती है। tejashwi yadav ने भी अपने लोगों के बीच गठबंधन के बंधन से मुक्ति का संकेत दे चुके हैं। कांग्रेस और उनके प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा को भी इसकी सूचना है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कांग्रेस पर तंज किया कि विधान परिषद चुनाव की सीटें सत्यनारायण भगवान का प्रसाद है क्या, जो इसे भी सभी में बांट दे। किसकी कितनी ताकत है यह सब जानते हैं। कांग्रेस के 19 विधायक आरजेडी की वजह से ही हैं। tejashwi yadav सभी सीटों पर चुनाव की तैयारी में जुटे हैं। कांग्रेस को इसमें सहयोग करना चाहिए और नकारात्मकता राजनीति छोड़नी चाहिए। राजनीतिक विश्लेषकों की माने तो मृत्युंजय तिवारी ने जो कुछ कहा है कहकर जरूर वे कह जरूर रहे थे, लेकिन ऐसा कहने का उन्हें उन्हें निर्देश ऊपर से मिला था। यही कारण था कि उन्होंने इशारों में ही कांग्रेस को उसकी जमीन दिखा दी और बाहर का रास्ता भी। वहीं बता दें कि बिहार विधान परिषद की सीटों को लेकर राजद कांग्रेस के बीच चल रही नूरा कुश्ती पर चुटकी लेते हुए भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष राजीव रंजन ने कहा है कि राजद ने साफ कर दिया है कि यदि कांग्रेस को बिहार में राजनीति करनी है तो उन्हें हर हाल में राजद के इशारे पर नाचना होगा। भाजपा ही नहीं, बिहार के राजनीतिक गलियारे में भी इसकी चर्चा तेज हो गई है कि राजद और कांग्रेस के वर्षों पुराने गठबंधन में दरार पड़ गई है। राजद अब कांग्रेस से अपना गठबंधन तोड़ना चाह रही है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।